छल्यूप सब्सक्राइब करें ऑर उससे पहले जो मैं एक वीडियो ढादा था उसमें इसका इस वीडियो में बता रहा हूं, अगर x plus 1 by x k रहे, x minus 1 by x का value निकालना है, जैसे उसमें x to the power 289 था, plus 1 by x to the power 289 था, वो वीडियो अब देख लिजे, उसमें मैंने बताया है कि उसका concept मैं इस वीडियो में बताऊंगा, और यहाँ पर अगर minus का value k रहे, minus का value अगर दिया रहे प्लस निकालना रहा है, यह पर plus का value देगा, minus हम लोको निकालना रहेगा, यह minus का value देगा, price निकालना रहा है, तो यह हम लोग कैसे निकालते हैं, चलĩँ आईए देखते हैं, बढ़ते हैं और देखते हैं लोग इसका वैलू कैसे निपाते हैं जैसे की x प्लस 1 बाई x का वैलू दियागा है कि तो इसको हम स्क्वारिंग कर देते हैं बोथ सेट स्क्वारिंग करने पर x-square plus 1 by x-square plus 2 k-square यानि x-x cancel होगी है 2 into a v होता है न x-square plus 1 by x-square का वैलू कितना होगी है k-square minus 4 अब हम लोग को निकालना क्या है निकालना है हम लोग को x-1 by x टब है ठीट है x-1 by x का वैलू निकालना है x-1 by x का वैलू हम लोग को निकालना है इसका आ गिया है कि इसको ठीक है ना अगर x- यहीं पर हम अगर प्लस टू ना करके यहां से इसको अडाता है यहीं से कर देते हैं x-square plus 1 by x-square अगर यहां पर दोनों सेड़ माइनस टू कर दिया जाए माइनस टू हो जाएगा जाकर के स्को अगरा के स्कोयर स्कोयर के माइनस 4 होगी है तो यहां से x-1 by x का निकल गया root over k square minus 4 आगे यहां से root उसी तरह प्लस वाला भी जाएगा प्लस वाला जाएगा x square minus इसको whole square कर दिया जाएगा उसी तरह से जाएगा x square plus 1 by x square यहां पर minus था तो plus में आ जाएगा तो यहां पर प्लस कर देंगे हम तो यहां से k square plus 4 आ जाएगा x square बड़ाबर k square plus 4 x plus 1 by x का value आ जाएगा root over k square plus 4 तो root over k square plus 4 आगे यही हमारा concept है देख लीजे पूरा जो यहां से निकालना था इस वीडियो को मैं मैं और अच्छा से और वीडियो बनाऊंगा ट्रिक से related ही है तो मेरा बस शुरुआत था वीडियो का शुरुआत था मैं और अच्छा बनाने के कोशिश करूंगा